हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality education for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक पढ़ने वाला बच्चा जो CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहा है, हमारे इस चैनल पर आकर अपने हर सब्जेक्ट को डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ सकता है, हर एक चैप्टर को फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं है बॉस। इसी के साथ बेटा हिंदी मीडियम के बच्चे जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, इन पांच स्टेट बोर्ड से अगर आप जुड़े हुए हैं, हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, तो Magnet Brains Hindi medium YouTube channel आप ही के लिए है। जल्दी से जाओ, सब्सक्राइब कर लो और बढ़िया free of cost high quality education वहां जाकर प्राप्त करो। और अगर नोट्स चाहिए तो उसका भी बेटा बंदोबस्त है, उसकी भी व्यवस्था है। आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हैं। वेबसाइट है www.magnetbrains.com। हमारे पास क्लास सिक्स से class twelve English medium and Hindi medium बढ़िया वाले एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए ऑल सब्जेक्ट्स के नोट्स अवेलेबल है पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड करने के लिए। This side Zeeshan your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज इस सेशन में बेटा अपन करने वाले हैं linear inequalities के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के six to ten, six seven eight nine ten, पांच क्वेश्चंस करेंगे, पांचों वर्ड प्रॉब्लम्स है, अच्छे से समझेंगे, डिटेल में समझेंगे, सो that हर एक कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सीधा स्ट्राइक करे। चलो शुरू करते हैं दोस्त। ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। सामने से हट जाता हूं ताकि आप अच्छे से इसको पढ़ पाओ, समझ पाओ और शुरू कर पाओ, ठीक है। तो बेटा ये रहा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, पर इस सीरीज का सिक्स्थ क्वेश्चन है। प्रीवियस वीडियो देख लेना जिसमें मैंने पांच क्वेश्चंस आपको समझाए हैं, डिटेल में समझाए, अच्छे से समझाए, तो आप वहां जाकर बढ़िया वाली पढ़ाई कर सकते हो। बेटा क्वेश्चन क्या कह रहा है, चलो पढ़ लेते हैं सर, ठीक है। ओके, अ कंपनी मैन्युफैक्चरर्स कैसेट, ठीक है, एक कंपनी है वो कैसेट्स बनाती है, कैसेट वही सीडी वीडी, सीडी हो गया, गानों की कैसेट, कैसेट जानते हो ना। It cost and its cost and revenue functions are, ठीक है, ये कॉस्ट फंक्शन है, ये कॉस्ट का मतलब है बनाने का फंक्शन, बनाने का, बनाने का, देखो फंक्शन से, फंक्शन पे टेंशन नहीं लेना, नहीं तो तुम लोग सोचो फंक्शन है, ये है ना, ये कॉस्ट फंक्शन है। कॉस्ट फंक्शन का मतलब है भैया कॉस्ट प्राइस, मतलब बनाने का। जैसे मान के चलो मैं एक फॉर एग्जांपल मैं बर्गर बेच रहा हूं, फॉर एग्जांपल, अब मुझे बर्गर, एक बर्गर बनाने का जो कॉस्ट पड़ता है वो मान के चलो बीस रुपए पड़ता है, और मैं उसको सेल कर देता हूं तीस रुपए में, तो कॉस्ट हो गया बीस रुपए, सेलिंग हो गया तीस रुपए। यहां सेलिंग है फोर्टी थ्री एक्स और कॉस्ट है ये, मतलब इतने रुपए खर्च होते हैं बनाने में, और ये इतने रुपए वाली चीज जो इतने में बनाई है उसने वो बेच कितने में देता है, वो फोर्टी थ्री एक्स में बेच देता है। तो ये ध्यान से सुन लो, फोर्टी थ्री एक्स क्या हो गया बेटा, selling price, selling price, cost price और ये सेलिंग प्राइस, रेवेन्यू बोले तो सेलिंग प्राइस, ठीक है। Total cost price, total selling price, total cost price है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, इन्होंने रुपीस नहीं लगाया, हम भी रुपीस नहीं लगाएंगे, twenty six thousand plus thirty x, ठीक है सर। और सेलिंग प्राइस क्या है, रेवेन्यू, रेवेन्यू है ट्वेंटी फोर्टी थ्री एक्स, ठीक है।
डन है, बिल्कुल डन है सर। सुनते जाना, छोटा सा क्वेश्चन है, कोई बड़ी बात नहीं है। Where X is the number of cassettes, ठीक है, छोड़ो इसको। How many cassettes must be sold by the company to to realise some profit. अच्छा, वो कह रहा है एक्स है नंबर ऑफ कैसेट, ध्यान से सुनना, एक्स क्या है सर? एक्स है number of cassette, number of cassette, ठीक है, सुनते जाओ। वो ये कह रहे हैं कि कितनी कैसेट्स बेची जाएं, how many number of cassettes must be sold to realise some profit, ताकि वो प्रॉफिट में रहे। अच्छा एक बात बताओ, अगर कॉस्ट प्राइस जो है, अगर सीपी कॉस्ट प्राइस जो है और सेलिंग प्राइस जो है, कॉस्ट प्राइस का मतलब होता है वो प्राइस जिसमें चीजें बनती हैं, प्रिपेयर होती हैं। जैसे मैं मान के चलो एक सेलर हूं, मैं मान के चलो एक जीन्स बेचता हूं, फॉर एग्जांपल कपड़े बेचता हूं मैं, ठीक है, तो मैं जो जीन्स बना रहा हूं उसकी कॉस्ट प्राइस, मुझे बनाने बनाने की कॉस्ट प्राइस पड़ रही है फाइव हंड्रेड रुपीज, और मैंने उसको सेलिंग कर दी, सेलिंग प्राइस हो गई मेरी सेवन हंड्रेड रुपीज। तो बेटा मैं प्रॉफिट में हूं ना, देखो पांच सौ रुपए की चीज मैंने सात सौ रुपए में बेच दी, प्रॉफिट में हूं ना मैं। हाँ, तो एक चीज समझ में आ गई क्या सर, अगर प्रॉफिट में रहना है तो सेलिंग प्राइस का ज्यादा होना जरूरी है कॉस्ट प्राइस से। सेलिंग प्राइस का ज्यादा होना जरूरी है कॉस्ट प्राइस से। सेलिंग प्राइस अगर ज्यादा होगी कॉस्ट प्राइस से तो ही प्रॉफिट होगा। So selling price must be greater than cost price. भाई प्रॉफिट बनाना है ना, to make profit, to make profit, अगर इनको प्रॉफिट चाहिए, अगर इनको गेन करना है, अगर इनको फायदा चाहिए भैया, तो इनको ये वाली कंडीशन फॉलो करानी पड़ेगी। बात क्लियर है? हाँ सर। चलो वैल्यूज रखते हैं बेटा। तो कॉस्ट प्राइस क्या है सर? कॉस्ट प्राइस है twenty six thousand plus thirty x, ठीक है, greater than, sorry smaller than selling price, selling price ज्यादा हो जाएगी, सेलिंग प्राइस हो जाएगी फोर्टी थ्री एक्स, है ना। सेलिंग प्राइस की तरफ माउथ ओपन कर दिया मतलब सेलिंग प्राइस ज्यादा होगी। अब इसको सॉल्व करो, कैसे सॉल्व करेंगे? आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। कैसे सर? सुनते जाना सर। आरएचएस और एलएचएस दोनों तरफ एक्स है, देखो ये एलएचएस है, यहां थर्टी एक्स है, एक्स का टर्म है, आरएचएस है, एक्स है, यहां भी एक्स है। हम करेंगे क्या, दोनों तरफ में से किसी एक तरफ के एक्स को खत्म कर दो, या तो थर्टी एक्स को मार दो या फोर्टी थ्री एक्स को मार दो। किसको एलिमिनेट करेंगे? जो छोटा होगा। सर थर्टी एक्स छोटा है, थर्टी एक्स को एलिमिनेट कर देंगे। कैसे करेंगे? प्लस का थर्टी एक्स है, हमें माइनस का थर्टी एक्स चाहिए, minus thirty x, subtract thirty x, तो हम क्या लिखेंगे? सब्ट्रैक्टिंग थर्टी एक्स। क्या लिखेंगे बेटा? Subtracting, subtracting thirty x from both sides, ठीक है, subtracting thirty x from both sides लिख लेना। तो सर क्या होगा? अब बेटा ध्यान से सुनो, twenty six thousand plus thirty x, ठीक है, ये वाला फोर्टी थ्री एक्स, ठीक है, अब जब हम दोनों तरफ से, ये इनइक्वालिटी है, इसको क्या बोलते हैं बेटा, इनइक्वालिटी। इस पूरे इनइक्वालिटी स्टेटमेंट में एलएचएस और आरएचएस दोनों तरफ हमको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। सब्ट्रैक्ट मतलब सर हम माइनस कर रहे हैं, माइनस का थर्टी एक्स, ठीक है, और सर यहां भी माइनस का थर्टी एक्स, दोनों तरफ हमने सेम चीज माइनस कर दी, तो क्या सिंबल में कोई फर्क पड़ेगा? No. Symbol of the uh, inequality does not change if you add something both side or if you subtract something both side. तो inequality का सिंबल यही रहेगा, यही रहेगा, ठीक है, डन सर। चलो सॉल्व करते हैं। थर्टी एक्स थर्टी एक्स कट गया बेटा, क्या बचा? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड बचा। क्या बचा बेटा? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। जल्दी से लिखते हैं, उफ, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है sir, is smaller than forty three x minus thirty x, तो ये थर्टीन एक्स आ जाएगा। कितना आएगा? थर्टीन एक्स। अब बेटा थर्टीन एक्स में जो थर्टीन है ना वो मल्टीप्लाई में है, मुझे डिवाइड करना पड़ेगा अगर थर्टीन को उड़ाना है तो। तो बेटा अपन क्या लिखेंगे, dividing both sides by thirteen, dividing, dividing both sides by thirteen, both sides by thirteen, क्योंकि x पे काम करना है ना, x निकालना है ना, बाय थर्टीन। तो अपन क्या करेंगे सर, इसको अपन लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और थर्टीन एक्स, ठीक है, हम दोनों तरफ डिवाइड कर रहे हैं थर्टीन से, तो यहां थर्टीन से डिवाइड कर दिया और यहां थर्टीन से डिवाइड कर दिया, ठीक है, डन। यस सर, इससे होगा क्या, इससे ये सिंबल वही रहेगा बेटा, डिवाइड हम कर रहे हैं, ध्यान से सुनना। अगर आप दोनों तरफ डिवाइड करो किसी पॉजिटिव नंबर से, थर्टीन एक पॉजिटिव नंबर है, सिंबल चेंज नहीं होगा, सिंबल वही रहेगा, सिंबल विल रिमेन सेम। तो यहां थर्टीन से थर्टीन कैंसिल हो गया, थर्टीन टू ट्वेंटी सिक्स, टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड आया और ये आया एक्स। इसको क्या पढ़ते हैं, इसको पढ़ेंगे x is greater than two thousand. अपन क्या पढ़ेंगे, x is greater than two thousand, x is greater than two thousand. तो अपन को समझ में आ गया कि जो x है, x क्या है बेटा, what is x? x है बेटा नंबर ऑफ कैसेट। देखो x is the number of cassette. अब वो बोल रहे हैं कि भैया कितनी कैसेट बेचें ताकि प्रॉफिट रहे, तो प्रॉफिट का ये कंडीशन पूरा सॉल्व करो और पता चला कि जो x है, जो नंबर ऑफ कैसेट है वो मोर देन टू थाउजेंड आई। तो अपन क्या लिखेंगे, अपन लिखेंगे therefore in order, in order to, to be in profit, to be in profit, अगर प्रॉफिट में रहना है, in order to be in profit the company, the company should sell greater than 2000, 2000 से ज्यादा, the company should sell Cassettes more than 2000। Cassettes की स्पेलिंग क्या है? C double S E double T E S, cassettes more than 2000, 2000 से ज्यादा। लो भी आंसर आ गया, ठीक है। तो कंपनी को अगर प्रॉफिट चाहिए सच में तो उसको 2000 से ज्यादा कैसेट बेचनी पड़ेंगी। क्लियर है बेटा? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। कितना इजी था बेटा ये वर्ड प्रॉब्लम्स 3 मार्क्स के आएंगे, 3 4 3 4, और 3 4 मार्क्स में अगर ये आ गया तो मैं तो इसको बुलाता हूं हलवा परोस दिया उन्होंने, फिर तो आप ये समझ लो उन्होंने आपको बिल्कुल हलवा वाले क्वेश्चन दे दिए कि भैया हलवा खा लो, आप तो आके हलवा खा लो भैया हलवा, है ना। डन सर, चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और देखते हैं सर नेक्स्ट क्या रहा हमारे लिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यानी क्वेश्चन नंबर 7, ठीक है। डन सर, चलो क्वेश्चन नंबर 7 जल्दी से आ जाओ भैया, बुला रहे हैं आपको। तो इरेजिंग दिस, ये रहा question number 7, the water acidity, इसमें टाइम लगेगा, टाइम लगेगा ये एसिडिटी वाला। The water acidity in a pool is considered normal when the average pH reading of 3 daily measurement is between 8.2 and 8.5। सुनो मैं बता रहा हूं, एक स्विमिंग पूल है, ठीक है, उसमें वाटर है। अब उसकी एसिडिटी क्या होता है ना, जो वाटर है ना वो एसिडिक और बेसिक हो सकता है। अब कोई इंसान पानी में नहा रहा है पूल में, स्विमिंग पूल में, और वो बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाए तो जल जाएगा इंसान, बहुत ज्यादा बेसिक हो जाए तो भी प्रॉब्लम है। तो एक नॉर्मल रेंज होती है। तो वो ये बोल रहा है कि नॉर्मल, अगर पानी का, पानी को नॉर्मल सोचना है कि पूल वाटर को नॉर्मल छोड़ना है, ध्यान से सुनना, वाटर को कहना है कि भैया ये नॉर्मल है, अच्छा पानी है, नॉर्मल है, इसमें आप स्विमिंग कर सकते हो। अगर आपको नॉर्मल छोड़ना है, ध्यान से सुनना बेटा, the water acidity in a pool is considered normal when the average pH reading, ये नॉर्मल तब होगा बेटा, ये नॉर्मल कब होगा, जब एवरेज, काहे का एवरेज, पीएच रीडिंग का, average pH reading of 3 daily measurement of 3 measurement, तीन मेजरमेंट की, 3 डेली मेजरमेंट, 3 दिन की 3 मेजरमेंट्स ऑफ 3 मेजरमेंट्स। मैं फिर बोल रहा हूं, the average of 3 measurements should be between 8.2 and 8.5। मतलब जो एवरेज आएगा 3 मेजरमेंट का वो 8.2 और 8.5 के बीच में होना चाहिए। मतलब मैं सिर्फ एवरेज लिख रहा हूं, इसको मैं सिर्फ एवरेज पुकार रहा हूं। ये एवरेज क्या आना चाहिए सर? ये एवरेज होना चाहिए between, between what, between what, 8.2 and 8.5। अब बिटवीन का मतलब जानते, 8.2 और 8.5 के बीच में, मतलब जो एवरेज आएगा तीन रीडिंग्स का एवरेज, एवरेज ऑफ 3 मेजरमेंट्स जो आएगा वो एवरेज 8.2 और 8.5 के बीच में होना चाहिए, मतलब 8.2 से बड़ा और 8.5 से छोटा। ये होता है बिटवीन का मतलब। मतलब एवरेज होना चाहिए 8.2 से सर, 8.2 से बड़ा और ये एवरेज 8.5 से छोटा, इसको बोलते हैं बिटवीन। बिटवीन का मतलब जैसे मैंने बोल दिया बिटवीन 10 एंड 20, सपोज मैंने बोल दिया एक x है वो है 10 और 20 के बीच में है, तो ये x 10 नहीं होगा, 10 से बड़ा होगा, x 10 से बड़ा होगा, 10 20 नहीं होगा, 20 20 से छोटा होगा। तो ये होता है बिटवीन का मतलब, ठीक है, समझ गए? यस सर, तो ये होता है बिटवीन का मतलब, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये एवरेज है क्या sir? What is this average about? ये एवरेज जिसकी बात की जा रही है ये है क्या? ये एवरेज है थ्री मेजरमेंट का, तीन मेजरमेंट का एवरेज है, जिसमें से एक मेजरमेंट इन्होंने बोला 8.48 है, ठीक है, दूसरी मेजरमेंट इन्होंने बोला 8.35 है। बेटा तीसरी मेजरमेंट निकालनी है, लेट कर लेते हैं थर्ड मेजरमेंट, थर्ड डे की मेजरमेंट जो है, लेट थर्ड डे, तीन दिनों की लगातार की, third day measurement is x, ठीक है, measurement, let third day measurement be x, समझ गए? हाँ सर। अच्छा, अगर एवरेज की बात की जाए कि भैया इनके एवरेज निकालो तो इनका एवरेज क्या आएगा सर? इनका एवरेज कैसे निकालेंगे हम सर? इजी है, एवरेज कैसे निकलता है? This plus this plus this upon three, eight point four eight, ठीक है सर, प्लस एवरेज क्या होता है? Sum of all divided by number of observations, तो 8.35, ठीक है sir, plus x upon three, upon three, तीन चीजें, तो ये हो गया एवरेज। जरा और सॉल्व करें, 8 और 5 13 की, नहीं हाँ 8 और 5 13 की 3, 1 कैरी, 4 और 4 8, 8 और 8 16, 1 6.83 प्लस एक्स अपॉन 3। ये क्या हुआ सर? ये हो गया बेटा अपना एवरेज। काहे का एवरेज? तीन दिन लगातार तीन दिन पीएच वैल्यू जो पूल है उसकी पीएच वैल्यू का मेजरमेंट लिया, पहले दिन इतना आया, दूसरे दिन इतना आया, तीसरे दिन इतना आया, तीनों का एवरेज ये आ रहा। अब एवरेज ये आ रहा है तो अपन इसके नीचे एवरेज की जगह क्या लिख सकते हैं सर? इस एवरेज की जगह ये वैल्यू लिख सकते हैं 16.83, 16.83 प्लस एक्स अपॉन 3। बाकी पूरा अपन वही सिस्टम रखेंगे सर, कौन सा? ये वाला सिंबल वही 8.5, सिंबल वही 8.2। क्लियर है क्या? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। इस वाली इनइक्वालिटी को हमें सॉल्व करना है, इस इनइक्वालिटी को हमें सॉल्व करना है और आराम से हो भी जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है, इसको हम आराम से सॉल्व कर भी सकते हैं। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, ठीक है, डन सर। अब सुनो मेरी बात सुनो ध्यान से, कौन सा कलर बचा यार? पिंकी पिंकी कलर ले लेते हैं, ये अपन लिखते हैं सर, ठीक है। 8.2 smaller than 16.83 plus x, upon three is smaller than eight point five. ठीक है, सुनते जाना, आराम आराम से लिखा मैंने ये, ठीक है। ऐड कर लूं, eight nine ten eleven twelve thirteen की थ्री वन कैरी फोर फाइव सिक्स सेवन और एट, ठीक है सिक्सटीन, सही है। देखो तीन चीजें हैं, एक दो तीन। अब दो अलग अलग रिलेशंस बनाने चाहिए अपन को वैसे कि सर दिस इक्वल दिस अलग सॉल्व करो, दिस इक्वल दिस अलग सॉल्व करो, लेकिन जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है जरूरत, बताता हूं। देखो x सिर्फ बीच वाले में है, अगर यहां भी x नहीं है, यहां भी x नहीं है, सिर्फ बीच वाले में है तो इजी है, आप पूरी चीज को एक ही साथ सॉल्व कर सकते हो, अलग अलग करने की जरूरत नहीं है। कई लोग पता क्या करेंगे, this is smaller than this, इतना पार्ट अलग लिख के सॉल्व करेंगे और इतना पार्ट अलग लिख के सॉल्व करेंगे, फिर दो आंसर्स आएंगे, उन दोनों आंसर्स को मर्ज करा के एक आंसर निकाला जाएगा। ठीक है, सही है, उससे भी आंसर आ जाएगा, पर वो लेंदी कहलाएगा इस क्वेश्चन के लिए। इसको हम इजीली टैकल कर सकते हैं सर, कैसे ये बताता हूं मैं तुमको। दूसरा कलर चुन लूं, ठीक है। देखो हमारा फोकस x पे होना चाहिए, इस x को खत्म करना है, मतलब इस x को खाली छोड़ना है और बाकी सबको खत्म करना है। इसके साथ जो है, इसके साथ ये है और ये है, ठीक है, ये और ये अपन को उड़ाना है। पहले क्या हटेगा, पहले थ्री हटाएंगे, थ्री डिवाइड में है, अगर हटाना है तो तीनों में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री का, तीनों में होगा, जो भी होगा तीनों में होगा, तो अपन लिखेंगे मल्टीप्लाइंग बाय थ्री, बोथ साइड्स मत लिखना, तीन साइड्स हैं इधर, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाइंग बाय थ्री, ठीक है, डन सर। अब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैसा दिखेगा, एट पॉइंट टू इंटू थ्री, इसमें भी मल्टीप्लाई थ्री का सिंबल सेम रहेगा बेटा, मल्टीप्लाइंग में सिंबल चेंज नहीं होता। Sixteen point eight three plus x upon three, ठीक है, ये लिखकर इसमें भी मल्टीप्लाई बाय थ्री करना पड़ेगा बेटा, और ये एट पॉइंट फाइव इंटू थ्री ये भी मल्टीप्लाई बाय थ्री होगा, ठीक है, हमें मल्टीप्लाई बाय थ्री करना पड़ेगा इंटू थ्री। सिंबल में कोई चेंज नहीं आएगा, मैं फिर बोल रहा हूं, सिंबल बेटा ये वाला यही रहेगा, ये वाला यही रहेगा। देखो यहां 8.2 था, इसमें मल्टीप्लाई बाय थ्री कर दिया, ये पूरा था, इसमें मल्टीप्लाई बाय थ्री कर दिया, इसमें भी मल्टीप्लाई बाय थ्री कर दिया। अब होगा क्या इससे, इससे ये होगा सर कि थ्री से थ्री ये कट जाएगा, तो ये क्या है, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये टू फोर पॉइंट सिक्स कितना है बेटा, टू फोर थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स, सिंबल ये आएगा sixteen point eight three plus x, symbol बेटा यही आएगा, और इसका मल्टीप्लाई थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन की फाइव, वन कैरी, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है सर, कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर। अब क्या करें, एक्स पे, इस पे ध्यान दो, बस ध्यान बीच वाले पे होना चाहिए। X plus one sixteen point eight three, यार प्लस का सिक्सटीन पॉइंट एट थ्री है, हटाना है, माइनस का सिक्सटीन पॉइंट एट थ्री, अपन लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट 16.83। हम 16.83 सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, कैसे होगा सर? आसान है, देखो एक सेकंड रुकना, इसको भी छोटा कर लेते हैं। स्पेस की भी यार बहुत कमी पड़ती है, पता है इतना बड़ा बोर्ड है, ये फुल साइज बोर्ड है 85 इंच, फिर भी स्पेस की कमी पड़ती है। हम्म, अब देखो सब्ट्रैक्ट करने पे क्या होगा सर कि अपना जो 24.6 है ना उसको मैं 60 लिखूंगा, ठीक है, और माइनस 16.83, सिंबल वही रहेगा, सिंबल में कोई चेंज नहीं आने वाला, सिंबल बेटा अपना वही रहेगा, ठीक है, सुनते जाना जी सर। अब 16.83 प्लस एक्स, सर इसमें से भी माइनस करना पड़ेगा, जी हाँ इसमें से भी माइनस करना पड़ेगा 16.83, ठीक है, सिंबल वही आएगा, सिंबल में कोई चेंज नहीं आएगा, ये वाला सिंबल लगाते हैं। 25.5 से भी माइनस करना पड़ेगा, जी हाँ 25.50 से भी माइनस करना पड़ेगा 16.83। क्लियर है? हाँ सर, चलो सॉल्व करते हैं। तो बेटा ये पहले आप उड़ा दो, क्या प्लस का 16.83 माइनस का 16.83 गया, खत्म। अब इससे माइनस करते हैं, 10 में से 3 गया 7, 15 में से 8 गया 8, तो ये 7 आएगा। 13 में से 6 गया 7, 7.77, क्या बात है। ओके, 1 कैरी, 8 8, 16 की 6, 1 कैरी, ओके 6 और 14 की 4, 1 कैरी 2, बिल्कुल सही है, 7.77 आया बेटा, ये, ये 7.77 आएगा, इससे इसको माइनस करेंगे 7.77 आएगा। सिंबल बेटा वही रहेगा, symbol will not be changed, symbol वही रहेगा, ठीक है। इनको माइनस कर दिया, कैंसिल कर दिया, एक्स बचा, सिंबल वही रहेगा, इसको और माइनस करते हैं सर, ठीक है, इसको और निकालते हैं, आंसर आ गया बेटा। 0 में से 3 गया 7, ठीक है, फोर, अ, 14 में से 8 गया, 14 में से 8 गया बेटा 6, 14 में से 6 गया 8, 8.67 आया, ये 8.67 आया। हमें समझ में आ गया बेटा कि हमारा जो तीसरा, ध्यान से सुनो, जो तीसरा आप कह सकते हो पीएच वैल्यू का मेजरमेंट है एक्स, वो क्या है बेटा, ध्यान से सुन लो। जो एक्स की वैल्यू आई, जो एक्चुअली थर्ड डे का मेजरमेंट था पीएच वैल्यू का पूल के वाटर का, वो था जो एक्स था वो ये है बेटा। क्या आंसर आएगा ये, it should be greater than 7.75, ये 7.75 से बड़ा है पर स्मॉलर देन 8.67, ठीक है। मतलब बिटवीन क्या होगा बेटा, x is between, between कहलाएगा, क्या कहलाएगा, between, x is between 7.77 and 8.67।
ये आंसर हो गया, खत्म। कि देखो पहले दिन पूल के वाटर की पीएच वैल्यू ये आई, दूसरे दिन ये आई, तीसरे दिन जो है ना वो 7.77 और 8.67 के बीच में होनी चाहिए। ये आंसर आ गया, ठीक है, यही अपन को निकालना था। जल्दी से देख लो, लेट अस फिनिश दिस। और बेटा अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ, ठीक है। आई एम इरेजिंग दिस बच्चा, और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। इसको इरेज कर दूं, यह है एट्थ क्वेश्चन। हम्म, इसमें भी टाइम लगेगा, देखो 10 मिनट में वो हो गया, 10 मिनट में वो हो गया, ये 15 मिनट लेगा, मिनिमम 15 मिनट। चलो देखते हैं। A solution of 9% acid is to be diluted by adding 3% acid solution in it. The resulting mixture is to be more than 5% but less than 7% acid if there is 460 liters of 9% solution. ठीक है, ये वाली लाइन पढ़ो, हम्म, अच्छे से पढ़ो। क्या लिखा है कि sir if there is 460 litre of 9% solution, ठीक है, ध्यान से सुनना, 460 लीटर ऑफ सॉल्यूशन है, ठीक है, सॉल्यूशन है, हाँ, कौन सा सॉल्यूशन है? 9% सॉल्यूशन। कौन सा सॉल्यूशन है सर ये? 9% वाला। अब ये 9% है क्या सर? 9% क्या भैया? 9% एसिड, इसमें 9% एसिड है। तो चलो भैया 9% एसिड निकाल लेते हैं, कितना है इसका एसिड, ठीक है, इसका एसिड निकाल लेते हैं सर। तो 9% का मतलब है अपॉन 100, और टोटल क्या है बेटा? टोटल है 460 लीटर, तो 460 लीटर हम सॉल्व कर देंगे। तो 0 से 0 ऑब्वियसली हम काट देंगे यहां, दिस विल बी गॉन, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा? नाइन सिक्स फिफ्टी फोर की फोर, फाइव कैरी, नाइन फोर जा thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, ठीक है। नाइन सिक्स जा fifty four, five carry, nine four जा thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, upon ten, upon ten, तो ये आ जाएगा बेटा four, forty one point four, forty one point four litre. मतलब 460 लीटर वाला जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन मतलब उसमें बहुत सारी चीजें मिली होंगी, पानी भी होगा, एसिड भी होगा, बेसिस भी होगा, जो भी हो, ठीक है। उसमें 9% एसिड है, मतलब इसमें 41.4 लीटर एसिड है। समझ गए? यस सर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बुलेट नंबर 1 या पॉइंट नंबर 1 आप कह सकते हो। डन सर, ठीक है, रेड कलर से लिख लेते हैं, डन। अब पता ये क्या कह रहा है? A solution of 9% acid, यही सॉल्यूशन जो है ना 460 litre is to be diluted. Diluted का मतलब है इसको पतला करना है, डाइल्यूट का मतलब है पानी डाल के या कुछ मिक्स करके पतला करना है, ठीक है। बाय एडिंग 3% सॉल्यूशन, मतलब अब हमें बुलेट नंबर 2 दे दी, मतलब अब अपन को एक सॉल्यूशन लाना है। <coughs> कितने लीटर लाना है हमें नहीं पता, तो हमने मान लिया एक्स लीटर सॉल्यूशन ले आए अपन। कितना ले आए? एक्स लीटर अपन सॉल्यूशन ले आए। ये एक्स लीटर कौन सा सॉल्यूशन है? ये by adding 3% solution in it. अच्छा ये कौन सा है सर? ये 3% सॉल्यूशन है। कौन सा सॉल्यूशन है? 3% सॉल्यूशन। तो 3% क्या? 3% एसिड।
थ्री परसेंट एसिड, जरा निकाल लो थ्री परसेंट एसिड क्या हो रहा है। थ्री परसेंट का मतलब है अपॉन हंड्रेड एसिड, कितना एसिड है सर? थ्री परसेंट इसका, एक्स का, एक्स लीटर्स का। तो सर ये कितना आया? ये आया सर हमारा three x upon hundred litre, three x upon hundred litre acid, ठीक है। ये एसिड आया किसमें, किसमें है ये? ये एसिड सर इस वाले एसिड में थ्री परसेंट एसिड सॉल्यूशन वाला सॉल्यूशन है, ये नाइन, ये अलग सॉल्यूशन है, ये अलग सॉल्यूशन, ठीक है। अब वो ये कह रहा है, ध्यान से सुनना बेटा, जब हम इन दोनों सॉल्यूशन को मिला देंगे तो टोटल सॉल्यूशन क्या आएगा बताओ? टोटल सॉल्यूशन अगर हमने इन दोनों सॉल्यूशन को मिला दिया, मिलाना ही पड़ेगा क्योंकि हमें डाइल्यूट करना है, 460 प्लस एक्स, तो कितना आ गया? 460 प्लस एक्स लीटर, ठीक है, पक्का? हाँ सर। अब अगर टोटल सॉल्यूशन हमने मिला दिया तो 9% एसिड ये है, थ्री परसेंट एसिड ये, ये दोनों, ये दोनों भी मिल जाएंगे, तो टोटल एसिड कितना आएगा बेटा ये बताओ। <clears throat> टोटल एसिड, ये टोटल सॉल्यूशन में टोटल एसिड कितना आ जाएगा? टोटल सॉल्यूशन में टोटल एसिड जो आ जाएगा सर दिस प्लस दिस, सही बात है, 41.4, 41.4, ठीक है sir, plus plus three x upon hundred, ये टोटल एसिड हो जाएगा सर। ये वाला एसिड इतना आया, इसका ये वाला एसिड, दोनों एसिड ऐड कर दो, जोड़ दो, तो ये आ गया। अब टोटल, ध्यान से सुनना बेटा, टोटल सॉल्यूशन और टोटल एसिड की ही बात होगी। अब किसकी बात होगी? टोटल सॉल्यूशन और टोटल एसिड की ही बात होगी। बार बार मैं फिर बोल रहा हूं, टोटल सॉल्यूशन, टोटल सॉल्यूशन कितना है सर? टोटल सॉल्यूशन है 460 litre plus x litre. Total acid कितना है सर? टोटल एसिड देता हूं, बताता हूं अभी, देखो टोटल एसिड है अपना 41.4 litre plus three x upon hundred litre. ये टोटल सॉल्यूशन में टोटल एसिड है, इतने सॉल्यूशन में इतना एसिड मौजूद है। अब सुनो मेन बात, ध्यान से सुनना बेटा, क्योंकि अब आ रही है मेन चीज। इतना तो तुम्हें समझ में आ गया होगा, ये क्लास एट्थ सेवेंथ की ही कैलकुलेशन समझ लो कि सेवेंथ एट्थ क्लास की कैलकुलेशन कर रहे हो तुम अभी तक, क्लियर है? हाँ सर। अब पढ़ते हैं आगे की कहानी। अब इन्होंने ये कहा कि भैया how many litres of three percent solution will have to be added, condition क्या है? The resulting mixture, resulting solution, total solution he resulting solution है, ठीक है, is to be, resulting solution, resulting mixture is to be more than 5% but less than 7% acid. ये जो टोटल एसिड की बात हो रही है, ये, ये जो एसिड की बात हो रही है, ये क्या है सर? ये एसिड मोर देन 5%, ये मोर देन 5% होना चाहिए, but less than, but less than 7%।
नहीं आई बात समझ में? नहीं आई बात समझ में? आ गई सर, पक्का 100% आ गई sir. More than 5% but less than 7%। अब ये 5% है क्या सर, ये 7% है क्या सर? बताता हूं। ये एसिड तो समझ में आ गया, टोटल एसिड ये आएगा, बट टोटल एसिड बेटा 5% ऑफ टोटल सॉल्यूशन, 7% ऑफ टोटल सॉल्यूशन की बात हो रही है। ध्यान से सुन लो, यहां कंफ्यूज होता है बच्चा, यहां कंफ्यूज होता है दोस्त, ठीक है। तो हम समझ गए ये 5% क्या है, 5% ऑफ टीएस, टीएस मतलब टोटल सॉल्यूशन। 7% क्या है, ऑफ टीएस यानी टोटल सॉल्यूशन। ये क्या है, ये टोटल एसिड है, ये इसकी बात हो रही है। मैंने क्या बोला, हर बात अब टोटल की होगी, यहां की कोई बात नहीं होगी अब, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। तो यहां से अपन बनाते हैं बेटा एक लाइन प्यारी सी क्यूट सी। तो 5% ऑफ टोटल सॉल्यूशन, 5% मतलब अपॉन 100 ऑफ टोटल सॉल्यूशन क्या हो गया सर, 460 प्लस एक्स स्मॉलर देन जो एसिड का कंटेंट है ना पूरे टोटल मिक्सचर में, जो न्यू मिक्सचर आया आप कह सकते हो रिजल्टिंग मिक्सचर, वो उस पूरे रिजल्टिंग मिक्सचर में जो एसिड का कंटेंट है वो 5% से ज्यादा बट 7 से कम। तो 5 से ज्यादा 7 से कम का मतलब है 5 और 7 के बीच में एसिड जो है वो 5 से ज्यादा होगा। देखो एसिड का content is greater than 5%, acid का कंटेंट इज स्मॉलर देन 7%। तो ये लाइन बन गई बेटा, क्लियर है? हाँ सर। तो यहां एसिड लिखते हैं। अच्छा एसिड क्यों लिखेंगे, एसिड ये है ना टोटल, ये लिखते हैं 41.4 प्लस 3x अपॉन 100। Done, yes sir done. इसको छोटा करो भाई, ठीक है, डन। ये सिंबल लगाओ, 7% ऑफ टोटल, 7% का मतलब है बेटा अपॉन 100 ऑफ टोटल सॉल्यूशन, ये है 460 प्लस एक्स। हाँ यार सही बात है, इसको थोड़ा अपन को इसको हटा दो यार, इसको हटा देते हैं, ठीक है, इसको भी हटा देते हैं, इसको पीछे लाते हैं। देखो इन सिंबल्स को अपन अलग कलर से लगा देते हैं, ये और ये। 7% ऑफ टोटल सॉल्यूशन, टोटल सॉल्यूशन क्या है बेटा? बेटा टोटल है अपना 460 प्लस एक्स, यहां भी 460 प्लस एक्स आएगा। क्लियर है? हाँ सर, 460 प्लस एक्स आएगा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें यही तो सॉल्व करना है, this is the only thing which we have to solve, और इसमें लग जाएगा टाइम, अभी और टाइम लगेगा। <laughs> चलो तो इसको उड़ाता हूं मैं, इसको क्लियर कर देता हूं। बस याद रखना कि हमें x की वैल्यू निकालनी है। X की वैल्यू मतलब जो दूसरा हमने सोल्यूशन लिया था, ये तो 460 सॉल्यूशन था, 460 लीटर सॉल्यूशन था जो 9% एसिड वाला था। हमें x लीटर सॉल्यूशन लेना है 3% एसिड वाला। तो मैं इसको इरेज कर रहा हूं बेटा, I am erasing this and let us move on to solving these, these inequalities.
X का मतलब है नया सोल्यूशन, ठीक है, डन सर। तो चलो भाई शुरू करते हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे? देखो इधर भी x, बीच वाले बंदे में भी x, भाई साइड में भी x और यहां भी x। तो इसको डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर सकते अपन, इसको अलग अलग करेंगे, ठीक है, इसको अलग अलग करेंगे। कैसे अलग अलग बताता हूं। देखो पहले this equal, sorry this is this, इन दोनों का रिलेशन सॉल्व कर लेते हैं। सर ये आ जाएगा फाइव अपॉन हंड्रेड, ठीक है, bracket four sixty plus x is smaller than four one four four one point four plus three x upon hundred. Done, yes sir. क्या करें सर, क्या किया जा सकता है? अब ये forty one point four plus three x upon hundred जो था ये था क्या, व्हाट वाज दिस? अगर इसकी बात करें तो ये था क्या, forty one point four plus three x upon four, एक बार देख लूं, ये था nine upon hundred into four sixty, nine upon hundred into four sixty, ठीक है, nine upon four hundred into nine upon hundred into four sixty, ठीक है। तो मैं करने वाला क्या हूं, ध्यान से सुनना, मैं इसकी जगह वही लिखूंगा, क्या मैं इसकी जगह लिखूंगा nine upon hundred into four sixty. क्यों, मैं रीजन बताऊंगा आपको अभी। देखो बेटा ये इससे आसान बन जाएगा, इससे एलसीएम लेना आसान हो जाएगा, इसका एलसीएम अपना हंड्रेड ही आ जाएगा, ठीक है। सेम सिंबल लगाओ, five upon hundred into four sixty plus x, ठीक है। अब देखना, ध्यान से देखना बेटा, इसको करना क्या वालों में, डिवाइड मत कर देना फाइव से, इजीली इसको सॉल्व करेंगे अपन। इसको ऐसे लिख के बेटा अपॉन हंड्रेड लिख देंगे, डन, यस सर, सिंबल यही लगाएंगे, अपॉन नाइन इंटू फोर सिक्सटी मल्टीप्लाई कर लेते हैं नाइन इंटू फोर सिक्सटी का, ठीक है। तो नाइन फोर जा नाइन, सॉरी नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर की फोर, फाइव कैरी, नाइन फोर जा thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, four one four zero, four one four zero आया, हाँ सर बिल्कुल आया, ठीक है। तो फोर वन फोर जीरो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, plus three x upon hundred. अब देखना दोनों तरफ अपॉन हंड्रेड है तो ये अपन कैंसिल कर सकते हैं ऐसे। कैसे कर सकते हैं? अब ये कैसे कैंसिल हो गया सर? या तो तुम कह दो दोनों तरफ हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कैंसिल हो जाएंगे, या तुम डायरेक्टली कैंसिल कर दो, तुम्हारी मर्जी, ठीक है, डन सर। तो ये अपन का आया five into this, five six thirty की zero, five six thirty three carry, five four twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty seven hundred into five plus x, five into x, five x, symbol यही लगाएंगे, फोर वन फोर जीरो, ठीक है सर, प्लस थ्री एक्स, ये आ गया। अब बेटा इधर फाइव एक्स है, इधर थ्री एक्स है, किसी एक को उड़ाना पड़ेगा, थ्री एक्स को उड़ा दो। कैसे उड़ा देंगे सर? दोनों तरफ हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, छोटा वाला थ्री एक्स है ना, हाँ सर थ्री एक्स को उड़ा देते हैं, माइनस थ्री एक्स चाहिए, प्लस का थ्री एक्स उड़ाने के लिए माइनस का थ्री एक्स चाहिए, subtracting three x from both sides, ठीक है सर। तो ये हो जाएगा twenty seven hundred plus five x ये हो जाएगा forty one forty plus three x, दोनों तरफ से थ्री एक्स माइनस, तो अपन लिखेंगे बेटा माइनस का थ्री एक्स और माइनस का थ्री एक्स, और सिंबल अपन यही लगाएंगे, कौन सा, ये वाला, ठीक है, डन है, बिल्कुल सर। तो अब ये थ्री एक्स से थ्री एक्स कट हो गया बेटा, क्या बचा हमारे पास, हमारे पास बचा twenty seven hundred, twenty seven hundred plus का टू एक्स, ठीक है, is smaller than, is smaller than four one four zero, ठीक है, is smaller than four one four zero, इसको छोटा कर देते हैं फोर वन फोर जीरो। अब क्या करें सर, सिंपल यार, सॉल्व करना है। अब टू एक्स है ना, इसको बचाओ, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड माइनस कर दो, subtracting twenty seven hundred from both sides, twenty seven hundred को खत्म करो, लो भैया। तो अपन क्या करेंगे, ये आएगा सर अपने पास, थोड़ा जल्दी कर रहा हूं बेटा देखना, twenty seven hundred plus two x, और सब्ट्रैक्ट करने से बेटा सिंबल चेंज नहीं होंगे, आप सभी को पता है। इसको मैं इरेज कर दूं पूरा, इसका कोई काम नहीं है अब, ठीक है, इसको मैंने इरेज कर दिया पूरा, ये गया, ठीक है। अब अपन सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं बेटा, माइनस का ट्वेंटी सेवन हंड्रेड यहां भी कर रहे हैं, है ना, सब्ट्रैक्टिंग में बेटा सिंबल्स का पलटा वल्टा नहीं होता, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड यहां से और ट्वेंटी सेवन हंड्रेड यहां से माइनस कर रहे हैं, ठीक है, डन सर। ट्वेंटी सेवन हंड्रेड plus और माइनस गया, यहां से बचा बेटा टू एक्स, क्या बचा, two x smaller than this minus this, twenty seven hundred three thirteen fourteen fourteen four zero one four four zero one four four zero, ठीक है, ठीक है, four seven eight nine ten eleven one carry three और वन फोर, सही है। अब सर टू हटाओ, क्या करें, डिवाइड बाय टू कर दो दोनों तरफ, divide by two, divide by two, two से डिवाइड करने से सिंबल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, टू से टू कट जाएगा, x is smaller than seven twenty. तो बेटा ये आया हमारा पहला answer, x is smaller than seven twenty litres, ये पहला आ गया। X is smaller than, यहां लिख देता हूं मैं, x is smaller than seven twenty litres. इतना समझ में आया? यस सर। आगे करते हैं, जब इन दोनों को सॉल्व किया तो आंसर ये आया, अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो देखेंगे आंसर क्या आएगा सर, ठीक है। जल्दी से इसको कर दो सर डिलीट, इरेज, ठीक है सर। अब बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट, ये सर four one zero, four one point zero, four one point four, ठीक है, plus thirty three x upon hundred, ठीक है, is smaller than seven upon hundred into seven upon hundred into, sir क्या लिखेंगे इसमें अपन, forty four sixty plus x, four sixty plus x, ये लिखेंगे। इसको डिटेल में सॉल्व करेंगे और देखेंगे सर क्या आ रहा है, ठीक है, डन सर। तो देखो बेटा वही एलसीएम एलसीएम वाला सिस्टम पूरा करेंगे अपन, ठीक है। यहां पर अपन एक काम करेंगे, अपॉन वन करके इसका एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम क्या आने वाला है, हंड्रेड एलसीएम आएगा सर, ठीक है, और इसका फोर वन फोर जीरो आ जाएगा, four one four zero plus three x is smaller than, ये अपना seven into four sixty plus x और होल अपॉन ऐसे हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। अब आपको देखो इसमें भी होल अपॉन हंड्रेड है, होल अपॉन हंड्रेड है तो काट देंगे, या फिर मल्टीप्लाइंग बोथ साइड बाय हंड्रेड लिख देना, उससे भी काम चल जाएगा। अब हमारे पास आया four one four zero plus three x is smaller than, ये सिंबल है, this into this seven six forty two की टू फोर कैरी, सेवन फोर ट्वेंटी एट twenty nine thirty thirty one thirty two, ठीक है। सेवन फोर सेवन सिक्स forty two four carry, seven four twenty eight twenty nine thirty thirty one thirty two, seven into x seven x, seven into x seven x, ठीक है सर। अब देखो वही काम हो गया, यहां पर भी एलएचएस में भी एक्स वाला टर्म है, आरएचएस में भी एक्स वाला टर्म है, उड़ा दो थ्री एक्स को उड़ा दो, थ्री एक्स छोटा है ना सेवन एक्स से, तो हटाओ, क्या करेंगे सब्ट्रैक्टिंग थ्री एक्स, क्या लिखेंगे बेटा, हम लिखेंगे subtracting three x from both sides और फिर सॉल्व कर, ठीक है। तो यहां क्या लिखेंगे बेटा अपन, सब्ट्रैक्टिंग, सब्ट्रैक्टिंग क्या sir, subtracting three x from both sides, दोनों तरफ से थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये आएगा four one four zero plus three x, ये आएगा three two three zero, three two two zero plus seven x. दोनों तरफ थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट करना है तो हम यहां भी माइनस थ्री एक्स लिखेंगे, इसमें भी माइनस का थ्री एक्स और बेटा इसमें भी माइनस का थ्री एक्स, और सिंबल में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि माइनस किया जा रहा है, सिंबल यही रहेगा। सर थ्री एक्स प्लस का और माइनस का कट हो गया, क्या बचा हमारे पास, बचा four one four zero is smaller than seven x minus three x four x, three two two zero plus four x. अब इसको सॉल्व करेंगे सर, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। Four one four zero, four one four zero is smaller than three two two zero, three two two zero plus four x. तो यार फोर एक्स के पास से फोर भी हटाना पड़ेगा, थ्री टू टू जीरो भी हटाना पड़ेगा, लेकिन पहले three three two two zero हटेगा क्योंकि फोर मल्टीप्लाई में है तो हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्या sir, subtracting three two two zero from both the sides, ये आ जाएगा four one four zero minus three two two zero, ठीक है, इससे भी three two two zero minus और three two two zero plus four x, यहां से भी माइनस का थ्री टू टू जीरो, सिंबल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। प्लस का थ्री टू टू जीरो माइनस का थ्री टू टू जीरो गया, सॉल्व करते हैं सर, जीरो में से जीरो गया जीरो, फोर में से टू गया टू, फोर्टी वन में से थर्टी टू गया नाइन, नाइन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, सिंबल यही आएगा फोर एक्स। फोर एक्स का फोर उड़ाना पड़ेगा, जी सर उड़ा दो, कोई दिक्कत नहीं है। फोर कैसे उड़ा सकते हैं सर हम, फोर कैसे उड़ा सकते हैं, डिवाइड बाय फोर। सर दोनों तरफ हम डिवाइड कर देंगे फोर से, तो भाई यहां भी फोर से डिवाइड करो और यहां भी, और फोर से डिवाइड करने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस पे, डिवाइडिंग करो दोनों तरफ या मल्टीप्लाइंग करो पॉजिटिव नंबर से, सिंबल पे कोई फर्क नहीं पड़ता। फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, जीरो और एक्स, ये जो है ना Four two Z four three, ये जो है ना ये इस वाले आंसर से लड़ेगी, ठीक है। X is smaller than 720, बेटा एक आंसर आया था x is smaller than 720, ठीक है। नेक्स्ट जो आंसर आया वो है x is greater than 230, यहां आंसर आया x is greater than 230, ठीक है सर। अब इन दोनों को हमें मर्ज करना है, इन दोनों आंसर्स को हमें मर्ज करना है। कैसे मर्ज करेंगे, इजी है। देखो ये और ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, x और x को मर्ज कर सकते हैं। अगर ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो एक काम करो, इन दोनों रिलेशन से, इन दोनों रिलेशन से, ये जो रिलेशन है, ये जो इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी भी बेटा एक रिलेशन होती है, इनसे अपन को तीन नंबर्स मिलेंगे, एक x मिलेगा, एक 230 मिलेगा और एक हमें 720 मिलेगा। 230 x और 720, इनको बेटा ऐसे अरेंज कर लो कि पहले स्मॉल नंबर, फिर x और फिर ग्रेटर नंबर। तो स्मॉल नंबर 230 है, ग्रेटर नंबर 720 है, x बीच में लिखा है। जब ऐसे अरेंज हो जाए तो इनके बीच में सिंबल्स ढूंढ लो। x और 230 के बीच में सिंबल ये वाला है, ये लगा दो। X और 720 के बीच में ये वाला सिंबल है, ये लगा दो। लो भैया आंसर हो गया, आंसर हो गया। समझ में आ गया कि जो हमने सॉल्यूशन 3% एसिड वाला मिलाया था, एक्स लीटर मिलाया था, वो कितना था सर, वो कितना था बेटा, वो यहां से आंसर मिला, वो 320 लीटर से ज्यादा पर 720 लीटर से कम। तो आंसर क्या आ गया, आंसर आ गया x litre is, is more than 230 litre, 230 litre से ज्यादा, x is greater than 230 मतलब 230 लीटर से ज्यादा, but, but smaller than 720, but small, but le, more than, but less than, smaller than नहीं लेस देन, क्योंकि लिक्विड है ना, but less than 720 litre. That mean simply हम लिख सकते हैं जो सॉल्यूशन मिलाया गया 9% एसिड वाले सॉल्यूशन को डाइल्यूट करने के लिए, जो हमने 3% वाला सॉल्यूशन मिलाया वो क्या है, it should be between 230 and 720 litre, है ना। It should be between, simply अपन लिख सकते हैं बिटवीन, x की वैल्यू क्या आई, x की वैल्यू आई between 230 litre and 720 litre, 230 litre and 720 litre, this is our answer. खत्म। जल्दी से देख लो बेटा, क्वेश्चन नंबर 8 गया, क्वेश्चन नंबर 9 आएगा। डन, यस सर, बिल्कुल डन, 110% डन। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 प्लीज, 9 और 10 दो और बचे है ना, चलो सर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, दो और कर लेंगे ऐसे ही, फिर अपने 10 हो जाएंगे, दो, दो पार्ट्स और बचेंगे, टोटल 20 क्वेश्चंस तो करेंगे अपन एटलीस्ट, ठीक है, डन। <clears throat> कहां चला गया यार, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 9 प्लीज, इसको इरेज करते हैं सर।
Question number 9, a solution is to be kept between 40 degree Celsius and 45 degree Celsius. What is the range of the temperature in degree Fahrenheit if the conversion formula is this? आसान है, बहुत इजी है। इन्होंने कहा एक टेम्परेचर है, एक टेम्परेचर एक सॉल्यूशन है, और सॉल्यूशन का टेम्परेचर मान लो, जो सॉल्यूशन है इसका टेम्परेचर मान लो अपन ने कह दिया x डिग्री सेल्सियस है। क्या है? X डिग्री सेल्सियस, ठीक है। कितना है? X डिग्री सेल्सियस, ठीक है सर। अब ये जो x डिग्री सेल्सियस है या डिग्री सेल्सियस मान लो, C मान लो, खत्म, C मान लो सर, इसका क्या है? C, C मतलब सेल्सियस है। क्या है? C है सर, सेल्सियस है, ठीक है। अब ये सेल्सियस किसके बीच में? 40 डिग्री से ज्यादा है पर 45 डिग्री से कम है। बिटवीन, बिटवीन का मतलब होता है 40 डिग्री से ज्यादा पर 45 से कम। तो हमें समझ में आ गया 45 डिग्री सेल्सियस से ये ज्यादा होगा। एक्स लिख दूं? नहीं, एक्स नहीं लिखो सर, सी लिख दो, ठीक है। 45 डिग्री से ज्यादा होगा पर ये सॉल्यूशन का टेम्परेचर जो है वो 45 से कम होगा, 45 डिग्री से कम होगा और 40 से ज्यादा होगा। More than 40 but less than 45। इतनी बात क्लियर है? हाँ sir, more than 40 but less than 45। अरे इरेज हो जाना यार, ठीक है। अब वो कह रहा है यार फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो। वो कह रहे हैं what is the range of the temperature, इस टेम्परेचर की ये सी कुछ होगा, 41 होगा, 42 होगा, 43, कुछ भी हो सकता है, 40 से ज्यादा 45 से कम होगा, पर डिग्री सेल्सियस में। ये किसमें बेटा? ये है डिग्री सेल्सियस में, इन डिग्री सेल्सियस, ये डिग्री सेल्सियस वाला टेम्परेचर है। वो कह रहे हैं ये, ये रेंज होती है बेटा, दिस इज रेंज। सॉल्यूशन का टेम्परेचर ये है, क्या है ये? ये 40 से ज्यादा 45 से कम। ये जो 40 से ज्यादा 45 से कम, ये जो मैं बोल रहा हूं ना, ये इस सॉल्यूशन के टेम्परेचर का रेंज है, किसमें? सेल्सियस में। यही रेंज वो कह रहा है, आप तो हमें फ़ारेनहाइट में बताओ, आप तो हमें फ़ारेनहाइट में बताओ, तो बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये फॉर्मूला उठा बेटा, फॉर्मूला बहुत अच्छा है। F is equal to nine upon five into C, nine upon five into C, nine upon five into C plus thirty two, ठीक है। ये अपना एक फॉर्मूला है जिसको हम कहते हैं फ़ारेनहाइट को सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना, ठीक है। अब मैं चाहता हूं यहां से सी की वैल्यू निकालो, तो बेटा पहले एफ माइनस थर्टी टू आएगा, क्या आएगा? F minus thirty two is equal to nine upon five into C. Nine upon five जाएगा तो नाइन अपॉन फाइव यहां जाएगा तो ट्रांसपोज हो जाएगा, यानी फाइव अपॉन नाइन रेसिप्रोकल हो जाएगा, multiply is equal to C. बेटा ये जो सी है ना, इस सी की जगह हम ये लिख सकते हैं, ये इस सी की जगह हम क्या लिख सकते हैं बेटा? वी कैन राइट सी की जगह we can write this five upon nine, ठीक है, ब्रैकेट एफ माइनस थर्टी टू।
ठीक है, five upon nine bracket F minus thirty two ये लिख सकते हैं। ये सी है, सेल्सियस है, हाँ सर, इसको अपन ने सेम रिपीट कर दिया, smaller than 45 but greater than 40। Done है, बिल्कुल डन है सर। सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा, कुछ भी नहीं है सर इसमें। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। हमें ये एफ है ना, इसकी वैल्यू निकालनी है बेसिकली। अब सुनो मेरी बात, यहां तो एफ नहीं है, नहीं सर, यहां भी एफ है, यहां एफ नहीं है, सिर्फ यहां है ना एफ, हाँ मिडिल में, तो एक साथ सॉल्व कर सकते हैं इसको। अब सुनो, एफ की वैल्यू निकालने के लिए या इनइक्वालिटी निकालने के लिए या रेंज निकालने के लिए आपको 5.9 को हटाना पड़ेगा और 32 को हटाना पड़ेगा। अब 5.9 9.5 से मल्टीप्लाई कर दो, क्या सर मतलब, देखो बताता हूं, 5.9 इंटू एफ माइनस थर्टी टू ये लिखा अपन ने, ठीक है सर, ये लिखा अपन ने सेम 45, ठीक है सर, ये लिखा सर अपन ने सेम 40, ठीक है सर। अब मैं पता क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि अगर हमने काम कर दिया, क्या काम कर दिया, अगर हम इसमें इसमें 5.9 हटाना है, हमारा मेन काम है 5.9 को हटाना, ठीक है सर। 5.9 को हटाने के लिए अगर हम इसका मल्टीप्लाई कर दें 9.5 से, तो सर हमें यहां भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 9.5 से, तो सर हमें यहां भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सर 9.5 से। सही बात है, सब जगह मल्टीप्लाई होगा, फिर ऐसा थोड़ी ना कि सर यही होगा। पर इसका क्यों मल्टीप्लाई किया गया सर, इसलिए किया गया ताकि 9 से 9 हट जाए, 5 से 5 हट जाए। अब देखो f माइनस थर्टी टू बचा, अब सिर्फ f माइनस थर्टी टू बचा और कुछ नहीं बचा। समझ में आ रही है बात? ये सर समझ में आ रही है। तो हमें समझ में आ गया सर, इसको कैलकुलेट करेंगे, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो ये क्या आया बेटा, ये आया हमारे पास नाइन एट जा सेवेंटी टू, ठीक है, स्मॉलर देन ये बेटा एफ माइनस थर्टी टू, ठीक है, स्मॉलर देन नाइन नाइन जा एट्टी वन। और जब हमने नाइन अपॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करा तीनों में, तो सिंबल्स में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा, ध्यान देना, सिंबल्स वही के वही रहेंगे। देखो ये वही आया, ये सिंबल भी सेम आया, क्योंकि हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं सब में पॉजिटिव नंबर। फाइव अपॉन नाइन का हम नाइन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो नाइन अपॉन फाइव तो पॉजिटिव है ना, इसलिए चेंज नहीं होगा सिंबल। क्लियर है? हाँ सर। अब बेटा एफ निकालना है तो माइनस थर्टी टू को भगाना पड़ेगा, और माइनस थर्टी टू को भगाने के लिए प्लस थर्टी टू चाहिए। Adding thirty two both side, both side नहीं ऑल साइड्स, तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, एडिंग थर्टी टू, ठीक है। यहां हमें लिखना चाहिए था बेटा, यहां हमें लिखना चाहिए था मल्टीप्लाइंग, मल्टीप्लाइंग लिखना बेटा, लिखना पड़ेगा आपको अगर मार्क्स चाहिए पूरे, मल्टीप्लाइंग बाय nine upon five, nine upon five, आप नाइन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हो, this forty into nine upon five, this this into nine upon five, this this into nine upon five, solve कर दिया, सिंबल में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। अब एडिंग थर्टी टू करते हैं तो बेटा सेवेंटी टू सिंबल में अभी भी कोई फर्क नहीं आएगा क्योंकि आप ऐड कर रहे हो, एडिंग में बेटा सिंबल में कोई फर्क नहीं आता है, ठीक है। ये पूरा मैंने लिख दिया और अब आप ऐड कर रहे हो तो यहां भी 32 ऐड करो, यहां भी 32 ऐड करो और यहां भी 32 ऐड करो, ठीक है, डन है, यस सर। चलो काटा पीटी, यस स्टार्ट, 32 32 कट गया। So what do we have now, अब हमारे पास आया बेटा, ध्यान से सुनिएगा, 72 और 32 104, 104, ठीक है, एफ एफ बचा यहां, और यहां क्या आया 81 और 32, 8 9 10 11 1 1 3। तो बेटा हमें समझ में आ गया कि जो, ध्यान से सुनो, जो ये लाइन लिखी थी ना, जो ये लाइन लिखी थी ना बेटा, 40 smaller than C smaller than 45, ये जो लाइन लिखी थी ना दोस्त, ध्यान से सुनिएगा, ये लाइन जो, ये क्या था, ये था सॉल्यूशन का टेम्परेचर सेल्सियस में। अब वही तो सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का जो टेम्परेचर सेल्सियस में था वही अब फ़ारेनहाइट में बन गया, ये अपना आंसर हो गया, खत्म, ये आंसर हो गया। सेम चीज आप कह सकते हो, अपन ने बस फ़ारेनहाइट में, ये पूरी लाइन अपन ने फ़ारेनहाइट में चेंज कर दी। समझ में आई बात? यस सर। तो अपन क्या बोलेंगे, उन्होंने कहा what is the range of the temperature in degree Fahrenheit, so the range of the temperature in degree Fahrenheit is this, that is between, between मतलब 404 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज्यादा पर 113 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम, between 104 degree Fahrenheit and 113 degree Fahrenheit, 113 degree Fahrenheit, 104 degree Fahrenheit से ज्यादा होगा पर 113 डिग्री फ़ारेनहाइट से कम होगा। यह है answer. More than 104 degree Fahrenheit but less than 113 degree Fahrenheit, more than 40 degree Celsius less than 45 degree Celsius. एक चीज तो मैं कमाल की दिखाता हूं करके देखना ध्यान, जैसे 40 डिग्री सेल्सियस है, अगर मैं इस सी की जगह 40 लिख दूं, अगर मैं सी की जगह 40 लिख दूं, F is equal to nine upon five into C की जगह मैं इस 40 को लिख देता हूं, ठीक है, प्लस 32, देखना ध्यान से देखना, फाइव एट जा एट नाइन जा सेवेंटी टू प्लस थर्टी टू, ये कितना है बेटा 104। समझे? मतलब 40 डिग्री सेल्सियस को हमने 104 डिग्री फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर दिया, 40 डिग्री सेल्सियस की जगह 104 आ गया। डायरेक्ट भी कर सकते थे। अगर मैं 45 रख दूं इसी में, अगर मैं इसी में 45 रख दूं सेल्सियस की जगह, तो F is equal to nine upon five forty five degree Celsius, nine upon five into forty five degree Celsius, ठीक है, और प्लस का 32, प्लस का 32, ठीक है, सॉल्व कर देते हैं। फाइव नाइन जा नाइन नाइन जा एट्टी वन प्लस थर्टी टू, ठीक है, ये सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा बेटा, वन वन थ्री, वन वन थ्री, मतलब 45 डिग्री सेल्सियस, सी की जगह जैसे ही हमने 45 रखा तो 45 डिग्री सेल्सियस किसके इक्वल आ गया, 113 डिग्री फ़ारेनहाइट के इक्वल आ गया।
तो सेल्सियस 45 डिग्री सेल्सियस 113 डिग्री फ़ारेनहाइट के इक्वल आ गया। मतलब इसको ऐसे भी कर सकते थे, पर यहाँ हमें linear inequalities का यूज करना था, इसीलिए हमने ये यूज किया linear inequalities, ठीक है। तो दिस एंड दिस बिल्कुल सेम है बेटा, बिल्कुल सेम है दोनों। ये 40 डिग्री सेल्सियस से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच में है, तो ये 40 डिग्री सेल्सियस ही 104 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, 45 डिग्री सेल्सियस ही 113 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तो सेम जो टेम्परेचर इस सॉल्यूशन का डिग्री सेल्सियस में था, अब वही सेल्सियस, वही डिग्री सेल्सियस में अब हमने कन्वर्ट कर दिया फ़ारेनहाइट में। तो ये दोनों लाइंस बिल्कुल सेम है, बस ये डिग्री सेल्सियस में, ये डिग्री फ़ारेनहाइट में, दोनों बराबर टेम्परेचर बता रहे हैं उस सॉल्यूशन का। जल्दी से कॉपी कर लो, we will move on to question number 10 now. चलो moving on to last question number 10 now, इसको इरेज करते हैं सर, जल्दी से इरेज कर दो। और ये रहा हमारा दसवां क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन, जल्दी से पढ़ते हैं, ठीक है। The length, the longest side of a triangle is twice. भैया ट्रायंगल बनाओ पहले तो, लो भैया एक ट्रायंगल बना देते, एक छोटी साइड, एक बड़ी साइड और एक ये, ये सबसे बड़ी साइड हो गई, ठीक है। ओके चलो भैया ये हो गया अपना ट्रायंगल। ओके ठीक है, ध्यान से सुनना <clears throat> जी सर। ये हो गई बेटा स्मॉलेस्ट, ठीक है, स्मॉल लिख देते हैं। ये हो गई लार्जेस्ट, ठीक है, इसको लिख देते हैं लार्जेस्ट, ठीक है। और ये हो गई भैया बीच वाली मीडियम, ठीक है, ना बड़ी ना छोटी, इन दोनों इससे बड़ी इससे छोटी, ठीक है। The longest side of the triangle is twice the shortest. Longest side shortest की डबल है। अब शॉर्टेस्ट अपन को पता ही नहीं है कितनी है, तो लेट कर लो शॉर्टेस्ट साइड एक्स, और अगर शॉर्टेस्ट एक्स हो गई तो लॉन्गेस्ट हो जाएगी डबल, यानी टू एक्स। इतनी बात क्लियर है? हाँ sir. And the third side, अब इसकी बात कर रहे हैं, third side is 2 centimetre longer than the shortest. जो थर्ड साइड है वो शॉर्टेस्ट से 2 सेंटीमीटर ज्यादा है, मतलब शॉर्टेस्ट से 2 सेंटीमीटर ज्यादा है। लो भैया एक्स प्लस टू हो गया, बात कंफर्म है? हाँ सर कंफर्म है। आगे बात कर लेते हैं सर। अब if the perimeter of the triangle is more than 166 centimetre, अच्छा पैरामीटर कैसे आएगा सर? चलो निकाल लेते हैं, पहले पैरामीटर निकालते हैं सर, ठीक है। पैरामीटर कैसे निकलता है सर? पैरामीटर निकलता है बेटा sum of all sides, sum of all sides, ठीक है। तो मतलब एक है x, एक है 2x, एक है x plus two, x two x, x plus two, तो ये हमने सम ऑफ थ्री साइड्स लिख दिया। अब क्या करेंगे सर? सिंपल है, तीनों को ऐड कर दो। तो तीनों को ऐड करा x, 2x और एक फोर एक्स प्लस टू, तो पैरामीटर कितना आ गया? Four x plus two, parameter आ गया फोर एक्स प्लस टू, ठीक है सर। सेंटीमीटर में लिख देंगे, ठीक है, ये सेंटीमीटर है, फोर एक्स प्लस टू सेंटीमीटर, सुनते हैं ना जी सर। अब सुनो बेटा नेक्स्ट, इन्होंने ये कहा कि perimeter of the triangle is more than 166 centimetre. जो पैरामीटर दिया है, जो आया है एक्चुअली, ये क्या है? मोर। मोर मतलब ये बड़ा है, बड़ा मतलब इसकी तरफ माउथ खुलेगा। कितने बड़ा है? 166 से बड़ा है, इज मोर देन 166 सेंटीमीटर।
इतनी बात डन है? हाँ सर, इतनी बात डन है। Then find the minimum length of the shortest side. X की मिनिमम लेंथ यानी x की मिनिमम वैल्यू बताओ। शॉर्टेस्ट साइड हो गई ये, और इस x की सबसे छोटी वैल्यू बताओ। बता देंगे, कोई बड़ी बात नहीं, रुक जाओ, ध्यान से सुनो। क्या यार पैरामीटर तो ये है ना, पैरामीटर तो ये है, ठीक है, तो इसके नीचे ये लिख लो फोर एक्स प्लस टू, ठीक है sir, greater than 166। Perfect, हाँ सर परफेक्ट है। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको टू हटाना पड़ेगा पहले। तो आप क्या करोगे, सब्ट्रैक्टिंग टू, प्लस का टू है ना तो माइनस करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है यार, minus subtracting two from both sides, from both sides. क्या होगा सर, ये ये कुछ ऐसा दिखेगा, फोर एक्स प्लस टू, सिंबल वही रहेगा, सिंबल में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ठीक है, 166। सर हम क्या कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट, माइनस का टू इधर लगाएंगे तो फिर माइनस का टू यहां भी लगाना पड़ेगा। सब्ट्रैक्शन में, सब्ट्रैक्शन में ये चेंज नहीं होगा, ये ध्यान रखना। सब प्लस का टू माइनस का टू कट गया, और अब हमारे पास है फोर एक्स, ठीक है sir, is greater than this minus this 164, ठीक है, क्लियर है। हाँ, अब फोर एक्स, एक्स चाहिए मुझे बस, फोर हटाना है सर, अब फोर हटाना है, फोर कैसे हटेगा सर, फोर यहां मल्टीप्लाई में है, फोर इंटू एक्स डिवाइड कर दो, तो अपन लिखेंगे dividing by four, dividing by four. क्या फोर से डिवाइड करने पे सिंबल पे कोई असर पड़ेगा? नहीं पड़ेगा सर असर। क्यों? क्योंकि फोर एक पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नंबर से दोनों तरफ डिवाइड करो या मल्टीप्लाई करो, सिंबल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सर फोर एक्स सिंबल वही रहेगा 164, और हम क्या करने वाले हैं सर, हम डिवाइड करेंगे, divide by four, divide by four, four से फोर कट हो गया, x is greater than 41। लो भैया x क्या है, 41 से ग्रेटर है, ये आंसर आ गया। मतलब जो x है वो 41 से ग्रेटर है। मेरी बात सुनो, पैरामीटर इज मोर देन 166, तो x की वैल्यू 41 से ग्रेटर है। सुनना मेरी बात जी सर। अपना क्वेश्चन था find the minimum length of the shortest side. अच्छा शॉर्टेस्ट साइड क्या है, शॉर्टेस्ट साइड क्या है, शॉर्टेस्ट साइड सर सबसे छोटी साइड, शॉर्टेस्ट साइड है x, शॉर्टेस्ट साइड है x, ठीक है। अब ये शॉर्टेस्ट साइड जो x है इसकी वैल्यू सबसे छोटी क्या होगी सर, हमें ये मिला, ये क्या कह रहा है, x is greater than one six, sorry x is greater than 41, ठीक है। इसका मतलब हुआ x की वैल्यू 41 से ज्यादा होनी चाहिए। कितनी होगी 41 से ज्यादा? 42, 43 नहीं, 41.1 भी हो सकती है, 41.2 भी हो सकती है, 41.3 भी हो सकती है। आंसर यही है। आप क्या बोलोगे, shortest side of x, x should Be x should be greater than 41, should be greater than 41 centimetre, खत्म, ग्रेटर देन 41 सेंटीमीटर। ये 41 सेंटीमीटर से बड़ा होना चाहिए। It could be 41.02 centimetre, it could be 41.01 centimetre, कुछ भी हो 41 से बड़ा होना चाहिए और 41 से बड़ा होना चाहिए, एंड दैट्स इट। चलो डन, क्लियर है? हाँ सर। और बताओ, और बताओ भैया। सर क्लियर है, अब क्या बताएं बेटा। यहां पर हमारा ये सेशन हो गया समाप्त, ठीक है। तो we are ending this session here only. अब नेक्स्ट 11 से लेकर 15 तक क्वेश्चन आपको नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे, जो हम बहुत जल्दी आपको प्रोवाइड कर देंगे इसी चैनल पर, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करता है 100% free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी कि किंडरगार्टन से क्लास 12 तक के बढ़िया वाले video lectures, CBSE board English medium के स्टूडेंट्स के हर सब्जेक्ट का सोल्यूशन, एक्सप्लेनेशन सब कुछ यहीं पर मिलता है। और हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए क्या? तो हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए Magnet Brains Hindi medium channel है भाई, जो क्लास 6 से class 12 UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड के बच्चों को पूरी तरह से high quality education free of cost provide कराता है। तो भाई हिंदी मीडियम की टीम हमारी हिंदी मीडियम चैनल पर आपको बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड करा रही है, आप जाइए और बढ़िया पढ़ाई करिए उस चैनल पर। नोट्स की भी बात कर लेते हैं, लगे हाथों तो देखो नोट्स डाउनलोड करने के लिए आपको ग्रैब E-Notes पे क्लिक करना पड़ेगा। अब ये ग्रैब E-Notes कहां मिलेगा सर? हमें हमारी वेबसाइट पर मिलेगा, which is W W W dot magnet brains dot com, और गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना हमारी एप्लीकेशन। बस ग्रैब E-Notes क्लिक कर देना, उसके बाद आपको आराम से डाउनलोड करने के लिए मिल जाएंगे क्लास 6 से class 12 English medium all subjects, 6 to 12 Hindi medium all subjects के बढ़िया वाले एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए बेस्ट नोट्स, जो पीडीएफ फॉर्म में आप डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.